रोहित अग्रवाल जी हैं आरएलडी से। रोहित जी, हाँ जी,
एक लाइन, एक लाइन पूछ लीजिए उनको, हनुमान जी की जाति किसने बताई थी? भगवान श्री हनुमान की जाति किसने बताई थी? योगी आदित्यनाथ जी ने। हम जाति में यकीन नहीं करते, लेकिन हम भगवान की भी जाति पब्लिक फंक्शन में करेंगे। फैक्ट चेक कीजिए, सही है या गलत है, पूछ लीजिए आप रोहित से सवाल, कोई बात
शिवम बताइए फिर रोहित अग्रवाल जी के बाद जाएंगे।
नहीं, ये तो ये तो वो लोग, ये तो वो लोग हैं जो दिन रात श्री कृष्ण की जाति बताते फिरते हैं। ये तो दिन रात वो लोग हैं हर किसी की जाति बताते फिरते हैं। इनको डर किस बात का है फिर, मुझे ये समझ में नहीं आता। जो लोग अपनी राजनीति जाति की करते हैं उनको दूसरों से क्या परेशानी है भाई? भाई आपकी पार्टी जाति के आधार पर, आपकी पार्टी का आधार जाति, आपकी राजनीति का आधार जाति, अब तक जहां पर भी आप पहुंचे उसका आधार जाति। और हम अगर जाति की बात करते हैं तो इन पर सवाल जवाब हो जाते हैं। भाई कमाल बात होगी, मतलब आप ही करेंगे, आप ही का कॉपीराइट है ये। लेकिन हम फिर भी जाति की बात नहीं करते। हम तो फिर भी ये कहते हैं कि जाति धर्म की बात करने की आवश्यकता ही नहीं है, डेवलपमेंट की बात करते हैं। आइए ना, उत्तर प्रदेश को आगे बढ़ाने की बात करते हैं, माफिया की बात करते हैं, गुंडों को खत्म करने की बात करते हैं, इस तरह की बातें करते हैं ना।
बड़ी अच्छी बात है, इस पर आएंगे आपके पास। रोहित अग्रवाल जी, जब आप समाजवादी पार्टी और बीजेपी के योगी आदित्यनाथ के बीच क्या ये शब्दबाण वाला युद्ध देख रहे हैं, ऐसे में आप क्या सोचते हैं? आप तो पहले पीडीए का हिस्सा थे, चुनाव से पहले बीजेपी में आए, क्या पीडीए के दल हिंदू धर्म को निशाना बनाते हैं इस तरह के शब्दों से?
एक तो चीज ये है कि पीडीए की टर्मिनोलॉजी समाजवादी पार्टी ने दी है, हम कभी पीडीए का हिस्सा विस्सा नहीं थे। तो एक बात बिल्कुल क्लियर समझ लीजिए कि समाजवादी पार्टी को खुद ही नहीं पता पीडीए का मतलब क्या है। भाई इनका तो पी फॉर पांडे जी हो जाता है, माता प्रसाद पांडे को ये नेता प्रतिपक्ष बनाते हैं, पर कोई पिछड़ा नहीं मिलता इनको नेता प्रतिपक्ष बनाने के लिए। तो इसलिए ये पीडीए की टर्मिनोलॉजी को मुझे लगता है कि अपने स-, मतलब, स्वार्थ के हिसाब से इस्तेमाल करने का काम जो समाजवादी पार्टी कर रही है, उस पर आप कम से कम हमको जातिवाद का कम से कम चश्मा हमको मत पहनाइए। हम तो चौधरी चरण सिंह जी की विचारधारा से आते हैं, जिन्होंने कहीं ना कहीं जाति तोड़ो आंदोलन चलाया था और उन्होंने अंतरजातीय विवाहों को प्रोत्साहन देने का काम किया था। तो इसलिए हम जातियों के आधार पर राजनीति नहीं करते हैं, परंतु हाँ, हमारे देश में आज आत्ममुग्ध विपक्ष जरूर है। और ये जो आप युद्ध वुद्ध की बात कर रहे हैं, तो युद्ध वुद्ध लड़ने लायक विपक्ष बचा नहीं है। जनता ने पिछले दस साल से इनको विपक्ष में रखा है, अगले पांच साल तक ये विपक्ष में ही रहेंगे। पर ये आत्ममुग्ध हैं, इनको लगता है शायद इनकी सरकार चल रही है। और ये क्या धर्म की बात करते हैं, इनको तो भगवान राम की नगरी में जीतने के बाद ये समय नहीं मिला कि जाके वहां माथा टेक आए, भगवान राम का धन्यवाद दे आए कि जहां पे ये जीत गए, ये क्लेम करते हैं, अखिलेश जी अवधेश जी का हाथ पकड़ के घूमते हैं कि साहब ये अयोध्या के नए नरेश हैं। वो बात अलग है कि जब से वो नरेश जीते हैं तब से वहां पे किस तरीके से बलात्कार के जो घटनाएं हैं वो बढ़ गई हैं, वो पूरा देश देख रहा है कि अयोध्या जैसी धर्म नगरी में बलात्कार होना शुरू हो गए हैं। जो मोहित खान इनके जिला अध्यक्ष रहे समाजवादी पार्टी के, उन्होंने किस तरीके से एक बेटी के साथ दुराचार किया है, वो एक अलग मैटर है। परंतु कम से कम भगवान राम को धन्यवाद तो देने चले जाते हैं akhilesh yadav जी, और ये rahul gandhi जी चले जाते, कम से कम नहीं जा रहे थे akhilesh yadav जी। तो, तो ये धर्म वर्म की बात तो करें ना, और युद्ध वुद्ध की तो बात बिल्कुल ना करें, क्योंकि युद्ध का तो जो है हश्र देख ही चुके हैं आप ना, इनके जितने भी, हाँ।
जी, धर्म की बात ना करें, लेकिन एक बात तो तय होती दिखाई दे रही है कि धर्म पर हमला, जाति की बात, आखिर मैं ये क्यों कह रहा हूं, यह भी इसी बयानों के युद्ध से सामने आया।